प्रेमी संग रिश्ते को लेकर सास ने बहू को रोका तो बहू ने सांप से डसा कर ले ली सास की जान। दोस्तों, ऐसा क्या हुआ जो इतने बड़े क्राइम को अंजाम दिया गया? एक बहू इतने बड़े क्राइम को करती है, अपनी सास को मारने के लिए एक सांप का इस्तेमाल करती है। पूरे मामले की जानकारी के लिए वीडियो के साथ अंत तक जरूर। नमस्कार, जय हिंद। आप देख रहे हैं APH NEWS. तो दोस्तों, आज आपको लेके चलते हैं राजस्थान के झुंझुनू में। यहाँ पर सुबोध कुमार एक लेडीज़ होती है जो 2 जून 2019 को रात को अपने कमरे में सोने के लिए जाती है, लेकिन सुबह देर होने तक वो अपने कमरे से उठकर बाहर नहीं आती। तो उसकी बड़ी बहू होती है अल्पना। अल्पना कमरे के अंदर जैसे ही प्रवेश करती है तो वो वहाँ की हालत देखकर एकदम चीख उठती है। उसके मुंह से तरह तरह की आवाज़ आने लगती हैं। अड़ोसी पड़ोसी वहाँ पर इकट्ठा हो जाते हैं। अड़ोसी पड़ोसी जैसे ही कमरे के अंदर आते हैं तो सुबोध कुमार को हिलाया ढुलाया जाता है, कई बार उसको जगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन सुबोध कुमार ऐसी नींद ले चुकी थी कि वहाँ से आना उसका मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। दोस्तों, सुबोध कुमार को पड़ोसियों की सहायता से हॉस्पिटल ले जाया जाता है। हॉस्पिटल पहुंचने के बाद डॉक्टर चेक करते हैं। चेक करने के बाद पता चलता है कि सुबोध कुमार की मृत्यु हो चुकी है। दोस्तों, वहां पर जो सांप अपना जमावड़ा जमाए बैठा था उसे किसी सपेरे की सहायता से पकड़वा लिया जाता है और उसे जंगल में छोड़ दिया जाता है। जो सुबोध कुमार का पति होता है राजेश, उसको बुलाया जाता है और उसका जो बड़ा बेटा होता है वो फौज में होता है, उसे बुलाया जाता है। उन दोनों के आने के बाद उसका अंतिम संस्कार किया जाता है। दोस्तों, अंतिम संस्कार होने के बाद कुछ दिन बीत जाते हैं, घर में थोड़ा शांति का माहौल हो जाता है। लगभग एक महीने का समय बीत जाता है। एक महीने के बाद एक दिन उनकी बड़ी बहू जो अल्पना होती है वो एक दिन फ़ोन पर बात कर रही होती है और फ़ोन पर वो ये कहती है कि क्या उस दिन जब आप लोग आए थे किसी ने आपको देखा तो नहीं, किसी को कानों कान इस चीज़ के बारे में किसी को खबर तो नहीं हुई। दोस्तों, ये सारी वाक्य नीचे खड़ा हुआ उसका ससुर सुन रहा होता है, यानी कि सुबोध का जो पति राजेश होता है वो ये सारी चीज़ें नीचे सुन रहा होता है और उसके ये सारी चीज़ सुनने के बाद पैरों तले ज़मीन निकल जाती है। वो मन ही मन ये सोचता है कि हम इसको बहू नहीं अपनी बेटी की तरह बनाकर लाए थे, लेकिन इसने ऐसा क्या कर दिया, कितने बड़े क्राइम को अंजाम दे दिया जो अपनी सास को मौत के घाट उतार दिया। दोस्तों, राजेश पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है और पुलिस को खबर कर दी जाती है। पुलिस में एफआईआर दर्ज करा दी जाती है। एफआईआर दर्ज करने के बाद राजेश अपने घर आ जाता है और पुलिस अपनी कार्रवाई स्टार्ट कर देती है। पुलिस अपना शक अल्पना पर पूरा पूरा जाहिर कर देती है कि अल्पना ने ही ऐसा किया है, क्योंकि उसकी जो कॉल डिटेल से जो जाहिर हुआ था वो एक बहुत बड़ा चौंकाने वाला मामला था। उस दिन 124 बार 2 जून 2019 को जिस दिन ये वारदात हुई थी, उस दिन 124 बार एक मनीष मीना के फ़ोन पर जो कि अल्पना होती है उसने 124 बार कॉल किया था। दूसरा कृष्णा जो मनीष मीना का दोस्त होता है उसके बाद 19 बार कॉल किया गया है। तो दोस्तों, पुलिस की शक की सुई मनीष मीना और कृष्णा के ऊपर भी घूम जाती है। कृष्णा को गिरफ्तार कर लिया जाता है, मनीष मीना को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। मनीष मीना से जो खुलासा होता है वो बहुत ही चौंकाने वाला होता है। सुबोध कुमार को इन दोनों के बारे में पता चल जाता है कि ये दोनों आपस में प्यार करते हैं। इन दोनों को बार-बार मना करती है कि तुम दोनों मिलना बंद कर दो, नहीं तो जो अल्पना का पति है, मेरा बेटा फौजी है, मैं उसको बता दूंगी। तो दोस्तों, उसी दिन इन दोनों ने निर्णय ले लिया था कि सुबोध कुमार को रास्ते से हटाना है। 2 जून 2019 की वारदात है। 2 जून 2019 को सुबोध कुमार की जो बड़ी बहू होती है अल्पना, वो एक बनाना शेक बनाकर लेकर आती है। बनाना शेक में नशीली दवा मिलाकर लाती है और अपनी सास को पिला देती है। नशीली दवा पीने के बाद सास बेहोशी की हालत में अपने बेड पर गिर जाती है और वहीं पर लेट जाती है। दोस्तों, यहीं पर क्राइम की अगली वारदात बढ़ती है और जो अल्पना का प्रेमी होता है मनीष कुमार, वो एक सांप लेकर आता है। वो सांप एक सपेरे से दस हजार रुपये में खरीदता है और उसे कमरे में छोड़ दिया जाता है। दोस्तों, काफ़ी टाइम तक उसका वेट किया जाता है कि सांप डसे डसे, लेकिन वो सांप डसता नहीं है। काफ़ी देर वेट करने के बाद अल्पना और उसका जो प्रेमी होता है मनीष कुमार, वो कमरे के अंदर जाते हैं और एक तकिया उठाते हैं और तकिए से जो सुबोध कुमार होती है उसका गला दबा देते हैं, उसका मुंह दबा देते हैं और तब तक उसे दबा कर रखते हैं तब तक वो मर नहीं जाती। दोस्तों, उसको मौत के घाट उतार दिया जाता है और कमरे को बंद करके बाहर निकल जाते हैं। सुबह तब पता चलता है, तब लोगों को यही पता चलता है कि सुबोध कुमार की जो मौत हुई है वो एक सांप के काटने से हुई है। लेकिन सुबोध कुमार की मौत का कारण तो कोई और ही है। लेकिन जो उसकी अस्थियां बची हुई थी उनसे फॉरेंसिक जांच के लिए पुलिस उनसे मांगती है और उन्हें फॉरेंसिक जांच के लिए भेज देती है। फॉरेंसिक जांच में जो खुलासा होता है वो एक चौंकाने वाला खुलासा होता है। फॉरेंसिक जांच में पता चलता है कि जो सुबोध कुमार की मौत हुई है वो एक सांप के काटने से हुई है। यह मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंच जाता है उनकी जमानत की याचिका को लेकर, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में भी जमानत को रद्द कर दिया जाता है कि उसका जो कारण होता है वो एक चौंकाने वाला होता है। एक सांप की सहायता से एक लेडीज़ की मौत के घाट उतार दिया जाता है एक लेडीज़ को।
दोस्तों, आप लोगों ने देखा किस तरह का यहाँ पर क्राइम हुआ है। क्या सुबोध कुमार जो उसकी सास थी उसकी कोई कमी थी, या जो अल्पना जो काम कर रही थी अपने प्रेमी के साथ मिलकर वो क्या सही था? दोस्तों, अपने कमेंट जरूर दीजिएगा, इसमें किसकी ज़्यादा कमी है और कौन इसमें ज़्यादा जिम्मेवार है। दोस्तों।